Hello friends, welcome to our YouTube channel तैयारी beginners की। इस वीडियो के माध्यम से HBSE board के स्कूल रीओपन से संबंधित गाइडलाइन की जानकारी प्राप्त होगी, तो पूरा वीडियो देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। हाँ जी, अनलॉक फाइव को लेकर आपदा एवं प्रबंधन विभाग ने जारी की एसओपी, स्विमिंग पूल खोले जाएंगे। ठीक है, दिवाली से पहले छठी से आठवीं तक के स्कूल नहीं खुलेंगे। सामाजिक, धार्मिक, सांस्कृतिक और खेल कार्यक्रमों को भी शर्तों के साथ छूट मिली है। ओके, स्विमिंग पूल खोले तो जाएंगे पर वहाँ पर अधिक भीड़ नहीं जुट सकेगी, मतलब ऐसा नहीं है कि बहुत सारी भीड़ इकट्ठा कर लिए। और हर किसी को फेस मास्क जो है लगाना होगा। हाज़िरी के लिए बाध्य नहीं होंगे स्टूडेंट। हाज़िरी आप लोग समझते होंगे, सुबह सुबह जो प्रेजेंट लगाई जाती है। तो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट को लेकर स्पष्ट किया गया है कि केंद्र सरकार द्वारा पोषित इंस्टीट्यूट खोले जा सकेंगे। हरियाणा की यूनिवर्सिटी, कॉलेज व दूसरे इंस्टीट्यूट भी खुल सकेंगे। पीएचडी, पोस्ट ग्रेजुएट के साथ साथ साइंस और तकनीकी संकायों के विद्यार्थी सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों की पालना के साथ आ सकेंगे। कोई भी कॉलेज और यूनिवर्सिटी विद्यार्थियों को हाजिरी के लिए बाध्य नहीं करेगा, मतलब ये नहीं कहेगा कि आपकी प्रेजेंट लगाना अनिवार्य है। ओके, प्रदेश में दो नवंबर से स्कूल खोले जाएंगे। पहले नौवीं से बारहवीं तक के विद्यार्थी आ सकेंगे। खास बात यह होगी कि इनको अपने माता-पिता से स्कूल आने की इजाज़त लेनी होगी, जबकि छठी से आठवीं तक के विद्यार्थियों के लिए दिवाली यानी चौदह नवंबर से पहले स्कूल खुलने की उम्मीद नहीं है। ओके, शिक्षा विभाग फिलहाल बोर्ड की कक्षाओं पर फोकस कर रहा है। पिछले महीने से जिस तरह रोजाना नौवीं से बारहवीं कक्षा के तीस से पैंतीस हज़ार विद्यार्थी प्रदेश भर में स्कूलों में आ रहे हैं, उसी तरह आते रहेंगे। राजस्व विभाग हरियाणा की ओर से इस संदर्भ में एसओपी जारी कर दी गई है। इसके लिए एफसीआर के सभी डीसी को पत्र भी जारी कर दिया गया है ताकि नियमों का कड़ाई से पालन कराया जा सके। हरियाणा सरकार ने केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा अनलॉक फाइव को लेकर जारी की गई गाइडलाइन के तहत राज्य में कई तरह की गतिविधियां शुरू करने का फैसला लिया है। राजस्व एवं आपदा प्रबंधन विभाग की ओर से इस बाबत एसओपी मतलब कि स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर जारी की गई है। सभी विभागों के प्रशासनिक सचिवों, पुलिस महानिदेशक, सभी मंडलायुक्त और व डीसी को लिखित में निर्देश दिए गए हैं। रेवेन्यू सेक्रेटरी संजीव कौशल द्वारा जारी की गई एसओपी में कहा गया है, प्रदेश में दो नवंबर से नौवीं से बारहवीं कक्षाओं तक के विद्यार्थियों के लिए स्कूल खुलेंगे। इस दौरान सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करना होगा। दो गज की दूरी के साथ साथ हर विद्यार्थी, शिक्षकों व स्टाफ के लिए फेस मास्क का प्रयोग करना अनिवार्य होगा। विद्यार्थी स्कूल अभिभावकों की लिखित परमिशन के बाद ही आ सकेंगे।
तो इस छोटे से वीडियो में हमने सारी जानकारी आपको
तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है ज़रूर बताइए और ऐसी नई नई जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में दी गई बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। ओके, वीडियो पर कमेंट कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो वॉच करने के लिए।